आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी Bang bang corn की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी appetizer है, जिसे आप एज एन evening snacks भी एंजॉय कर सकते हैं। I am sure आपको बहुत पसंद आएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Bang bang corn बनाने के लिए ऑफ कोर्स हमें मक्का की ज़रूरत है। इसका जो आउटर कवर है ना, उसे हम तोड़ेंगे नहीं, बट नीचे की तरफ उसे बेंड कर लेंगे, ताकि जब हम इसे सेकें ना गैस के ऊपर, तब कुछ पकड़ने के लिए रहे। बहुत ही टेस्टी सॉस प्रिपेयर करेंगे, जिसके लिए मैंने दो बड़े चम्मच मेल्ट किया हुआ बटर ले लिया है और उसमें मैं ऐड करूँगी दो बड़े चम्मच के जितना स्वीट चिली सॉस। आप चाहे तो स्वीट चिली सॉस की जगह नॉर्मल टमाटो केचप भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने डाल दिया है गार्लिक यानी कि लहसुन, जिसे एकदम बारीक चॉप किया है। अब इसमें जाएगा एक टेबलस्पून के जितना श्रीराचा। ये वाला जो सॉस है ना, वो आपको सुपरमार्केट में ही मिलेगा, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो इसे टोटली अवॉइड कर लीजिए या फिर शेजवान सॉस डाल दीजिए उसकी जगह। अब मैंने ऐड किया है एक बड़ा चम्मच के जितना नींबू का रस और दो चुटकी इसमें जाएगा काली मिर्च पाउडर और नमक। इन सारी चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हाँ, एक चीज़ तो मैं इसमें ऐड करना भूल ही गई, फ्रेशनेस के लिए कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया टेस्ट में नहीं बट लुक्स में भी बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेशिंग लगता है। तो चलिए फाइनली इसे ऐड कर ही लेते हैं। और यहाँ पे हमारा बहुत ही टेस्टी सॉस बनकर तैयार है। ये जो सॉस बना है उसे तीन से चार कॉर्न्स को कोट करने के लिए यूज़ हो सकते हैं। अब बहुत ही जेनरसली इसे हम कॉर्न के ऊपर कोट कर लेंगे। इसमें ज़रा भी कंजूसी ना कीजिएगा, एकदम अच्छे से सारे कोनों में स्प्रेड कर लीजिए। अगर आपके पास ब्रश है ना तो उससे स्प्रेड कर सकते हैं, लेकिन अगर ब्रश नहीं है तो स्पून तो हर किसी के घर में होगा, तो वो यूज़ कर लीजिए। अब मैंने यहाँ पे गैस ऑन कर दिया है और मीडियम फ्लेम पर इसे हम अच्छी तरह से ग्रिल कर लेंगे। हमें इसे तब तक करना है ग्रिल जब तक कि इसमें बहुत ही अच्छे मार्क्स नहीं आ जाते ब्लैक कलर के। इसका मतलब ये अच्छे से पक गया है। थोड़ा सा और सॉस इसके ऊपर स्प्रेड कर लेंगे और गर्मा गर्म सर्व कीजिए। बहुत ही टेस्टी बनी है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को क्लिक करना भूलिएगा नहीं। Thanks for watching. Bye.